हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, भले चंगे होंगे। हम लोग भी अच्छे हैं। बेटू अभी सो रही है, जैसे कि अभी नाइट का टाइम हो गया है, इवनिंग तो नहीं कहना चाहिए। तो तो कैसे हैं आप सब कमेंट kariyega और मेरा वीडियो कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा मेरे को कमेंट करके। वीडियो पे बहुत कम व्यू आ रहे हैं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ। और काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं गया था, सोच रही थी बनाऊँ बनाऊँ बनाऊँ, लेकिन मेरी बेबी ना अभी थोड़ा सा ना ये एक दो बार रोती है, इतना रोती है ना कि मेरे को समझ नहीं आता है कि मैं क्या करूँ इसके साथ। भले वो दो दो मिनट के लिए रोएगी, लेकिन बहुत तेज़ तेज़ रोती है कभी कभी। और दिन पे अभी मेरी बेटी सो नहीं रही है तो मैं कोई भी वीडियो बना नहीं पा रही हूँ। वो सोती है ना तो दो सेकंड तीन सेकंड के लिए ऐसे सोती है, जैसे बिस्तर में उसको सुलाऊँ तुरंत जग जाती है, मतलब कि उठी मैं बिस्तर से फिर जग जाती है वो, तो सोती नहीं है। तो मैं समझ नहीं आता है कि वीडियो कैसे बनाऊँ। और कभी-कभी ना वो मोबाइल पे उसका पूरा ध्यान रह जाता है, मोबाइल वीडियो देखती रहती है वो, तो फिर मोबाइल लो फिर रोने लगती है, तो फिर वीडियो नहीं बन पा रहा है मेरा। और न्यू देख रहे हैं तो प्लीज़ mere channel ko kar लीजिएगा subscribe, लाइक kariyega, share kariyega और कमेंट करके बताइएगा। अभी मैं ना आ, खाना खा ली हूँ, बेटू भी खा ली और वो सो रही है। और आज मैं देसी वाला मशरूम बनाई थी, मेरे घर से ना आया था मशरूम, तो वो वाला मैं सोचती हूँ रेसिपी शेयर करूँ, लेकिन मेरा आजकल वाला रूटीन ऐसे चल रहा है ना कि बच्चे को देखना है, सब्जी देखना है, कभी सब्जी जल जाता है <laughs> तो क्या क्या हो जाता है, तो हो ही नहीं पाता है, कभी इधर उधर इधर उधर, तो फिर मैं कोई भी रेसिपी शेयर नहीं कर पा रही हूँ। काफ़ी टेस्टी बना था और मैंने जितना थोड़ा सा मशरूम घर से आया था तो मैं बनाई थी, पूरा खा भी ली अभी। और, और सब बढ़िया है, आप लोग कमेंट करके बताइए कैसे हैं आप सब। और मैं बारिश से काफ़ी ज़्यादा परेशान हूँ, आप लोग को पिछले वीडियो में शेयर की थोड़ा बहुत बारिश, कल इतना भयंकर बारिश हुआ है अंबिकापुर में ना कि पूछे मत, बहुत तीन चार घंटे लगातार बारिश हुए हैं और इतना बादल गरजा है ना, क्या बताऊँ मैं। और <laughs> आप लोग के साथ कितना शेयर करूँ बारिश वाला वीडियो, कल वाला भी क्लिप मैं थोड़ा सा निकाली थी ले, लेकिन हर वीडियो में शेयर करना ठीक नहीं है। और आज, आज किस टॉपिक पे बात करें, आज हम बात करेंगे कि आखिर हम लड़कियों की ज़िंदगी में इतनी परेशानी क्यों होती है? हम लोग बहुत सारी परेशानियाँ क्यों झेलते हैं? हमेशा बचपन से लेकर के छोटे रहते हैं तो नहीं, बेटी है, बोझ है बोझ है बोझ है लेकर के हमारी जो ज़िंदगी की जो शुरुआत होती है वो ऐसी होती है। तो बहुत ही संघर्ष भरी कहानी होती है हर लड़की की। किसी किसी के फैमिली वाले बहुत अच्छे होते हैं, बट किसी किसी के फैमिली वाले अच्छे नहीं रहते। तो ऐसा होता है। लड़कियाँ लेकिन किसी भी फ़ील्ड में अभी तो किसी से कम नहीं है, हर क्षेत्र में वो कदम से कदम मिला के पुरुष के साथ चल रही हैं। फिर भी लोग ऐसा क्यों सोचते हैं कि लड़की है, क्या कर लेगी ऐसा? और लेकिन मेरे फैमिली में ऐसा नहीं था। मेरे मम्मी पापा हमेशा हम लोग को ना, हम लोग दो बहन हैं तो हमेशा मेरे को तो बेटा का दर्जा मिला था। मेरे पापा हमेशा मेरे को बेटा का दर्जा दिए। लोग कहते भी थे कि नहीं, तुम्हारे यहाँ बेटी है तो बेटा नहीं है तो हमारे यहाँ कोई फ़र्क नहीं किए इस चीज़ को लेकर के। और मैं आज भी देखती हूँ, बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ हैं जो कि इन सब का शिकार हो जाती हैं। अभी भी है इतना हमारा जो समाज है, इस चीज़ को कभी भी स्वीकार नहीं करता है कि बेटी बेटे के बराबर नहीं है। कहीं ना कहीं ये मतलब कि गाँव में ज़्यादा देखने को मिलता है। गाँव में क्या शहरों में भी देखने को मिलता है। और मैं ना काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि मैं इस पर बातें करूँ। बहुत सारी लड़कियों के ऊपर आज भी अत्याचार होते हैं। बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ हैं जो कुछ करना चाहती हैं लेकिन उनको करने नहीं दिया जाता है। पढ़ना चाहती हैं लेकिन पढ़ने नहीं दिया जाता है। आखिर की बड़ी होकर के क्या करेगी? आखिर शादी करना है, शादी के बाद तो वही घर का काम करना है। बस इस वजह से। तो मेरे साथ ऐसा मैं इसलिए ये वीडियो शेयर कर रही हूँ क्योंकि अभी फ़िलहाल पे एक दो दिन के अंदर में मेरे को ऐसी दुख भरी कहानी देखने को मिली है। तो क्या मैं सोची कि क्यों ना आप लोग के साथ शेयर करूँ। क्योंकि आ, लोगों की मानसिकता ना बदलने वालों में से तो नहीं है मेरे को लगता है जहाँ तक क्योंकि बदल बदल रहे हैं ज़माना बदल रहा है लेकिन लोगों की मानसिकता नहीं बदलती है।
कुछ लोग होते हैं, सबकी बात मैं नहीं कर रही हूँ यहाँ पे, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी मानसिकता पुरानी ज़माने वाली है, अब वो कभी सुधरने वाले नहीं है। और मेरे को किसी के बारे में ऐसा सोचती हूँ तो बहुत बुरा लगता है। हमारे साथ भी ऐसा था कि लोग गांव में ना अक्सर कि शादी को लेकर के जल्दी रहती है। हम भी नाइन्थ टेन में थे तो ऐसा था कि शादी करेंगे शादी करेंगे, घर वाले बोलते थे। बट हमने मना किया इस चीज़ को तो फिर वो बहुत ज़्यादा वो चीज़ें नहीं करने लगे। हम बोले कि नहीं, करना ही नहीं हमको करना ही नहीं है। तो फिर उसके बाद बोलना ही बंद कर दिए वो लोग। और उसके बाद जब हम बारहवीं पास कर लिए, मेरी बारे में बता रही हूँ मैं, बारहवीं पास कर लिए, उसके बाद तो मैं अंबिकापुर आ गई थी। उसके बाद तो आ, मेरे शादी को लेकर के कोई वो चीज़ नहीं था घर वालों को कि वो कब करेगी शादी, ये ऐसा उन लोग को टेंशन नहीं रहता था कि शादी कर लो शादी कर लो, ऐसा नहीं। हम अपनी पढ़ाई जारी रखे थे, लेकिन हमारी पढ़ाई अभी इनकम्प्लीट है। हम चाहते थे और भी आगे कुछ पढ़ें, लेकिन किस्मत को शायद मंजूर नहीं था या फिर क्या कहना चाहिए। हम अभी भी चाहते हैं कि आगे पढ़ें, हमारी एज अभी निकली नहीं है तो कोशिश करेंगे ज़रूर। अभी तो मेरी बेटू बहुत छोटी है। मैं चाहती थी, बता दूँ आप लोग को, मेरा ड्रीम था कि मैं बीएड भी कर लूँ। आप लोग को पता है, बहुत लोगों को नहीं भी पता हो तो मैं बता देती हूँ। मास्टर ऑफ साइंस मैं कंप्लीट की, उसके बाद में मैं सोच रही थी कि बीएड करूँ और मेरे को ना नेट क्वालिफाई करना था जेआरएफ, तो आ, मैं फॉर्म डाली भी, बहुत दो बार अप्लाई की थी मैं फॉर्म, लेकिन मैं एग्ज़ाम देने नहीं जा पाई। एक बार तो ये हुआ कि डिलीवरी के दो महीने बाद था, तो मेरी बेटू ना का तबीयत ठीक नहीं होने की वजह से मैं नहीं जा पाई। वरना चलिए दो बार दी होती तो कुछ अनुभव आ गया होता कि हाँ चलो निकल पाएगा नहीं निकल पाएगा, कुछ तो रहता, दो दो बार एग्ज़ाम दी होती तो। और सेकंड बार भी यही था कि अभी वाला भी मेरी बेटी का तबीयत ठीक नहीं, उस वजह से कहाँ उसको लेकर के जाना, और वो रहती भी नहीं थी किसी के पास, तो इस वजह से नहीं जा पाते थे। तो आप लोग अपनी मानसिकता को बदलिए जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं। और मैं तो यही चाहूँगी कि सभी लड़कियों को पढ़ाइए आप लोग।
जिनके घर में ये सब भेदभाव होता है ना, प्लीज़ बंद कर दीजिए, क्योंकि लड़कियाँ भी किसी से कम नहीं हैं। किसी भी क्षेत्र में आज देखिए ना, आप किसी भी क्षेत्र में जाइए तो सभी क्षेत्र में तो लड़कों के बराबर ही हैं, लड़कों से आगे भी हैं लड़कियाँ, लेकिन लोग समझने को तैयार नहीं होते, पता नहीं क्यों। और हम लोग ऐसी समाज में रहते हैं जहाँ लोग ना अपनी तो छोड़िए, समाज की ज़्यादा फ़िक्र करते हैं कि नहीं लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे के चक्कर में ना लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं बस। और मैं तो आप लोग से कहना चाहूँगी कि प्लीज़ अपनी मानसिकता को बदलिए, लड़कियों को भी मौका दीजिए। बहुत हद तक अभी तो सुधर गया है हमारा समाज, लेकिन कहीं कहीं अभी भी देखने को मिलता है। तो ये वीडियो मैं किसी से आ, किसी के बारे में सुनी मैं, तब मेरे को लगा कि क्यों ना मैं वीडियो बनाऊँ। मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता ये सब चीज़ें कि उनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है और उनकी जो मूलभूत अधिकार है जो वो करना चाहती हैं, जो उसको छीन लिया जाता है बचपन से, फिर थोड़े से बड़े हो जाते हैं उसके बाद से। तो ऐसा मत करिए। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और वीडियो पसंद आया तो make sure like share and subscribe ज़रूर kariyega। और सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन है, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं कोई वीडियो डालूँगी तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ एक नई उमंग, नई जोश, नए नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।